Hello everyone, very good morning to all of you. आज के दिन की शुरुआत करेंगे 5 अप्रैल 2024 के CurrentAffairs के साथ। CurrentAffairs की पीडीएफ Static GK के साथ आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दिया हुआ है। आप में से बहुत स्टूडेंट कई बार क्वेरीज करते हैं कि ये जो CurrentAffairs मैं आपको कवर कराता हूँ ये कौन से एग्जाम्स के लिए अप्रोप्रिएट हैं। तो आप ध्यान रखें, बड़े से बड़ा एग्जाम चाहे यूपीएससी का हो और चाहे भारत का छोटे से छोटा कोई भी स्टेट का एग्जाम हो, हर एक एग्जाम के लिए आप मेरे CurrentAffairs को पढ़ सकते हैं। और पीडीएफ आप जरूर उसे पढ़ा करिए, क्योंकि उस पीडीएफ में CurrentAffairs के साथ साथ Static GK का भी बहुत सारा ज्ञान होता है, जो कि आपके डेली CurrentAffairs को तो कवर करता ही है, साथ में Static GK का भी बहुत बड़ा पार्ट वो कवर करता है। शुरू करेंगे आज का वीडियो, लेकिन पहले बात कर लेते हैं कल के क्वेश्चन की। मैंने आपसे सवाल ये पूछा था कि इनमें से कौन सा युद्ध है जिसे बैटल ऑफ वांडीवाश के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका सही आंसर है कार्नेटिक वॉर थर्ड। जो कार्नेटिक वॉर थर्ड था इसी को बैटल ऑफ वांडीवाश भी बोला जाता है। अब देखिए, ये जो तीन कार्नेटिक वॉर हुए थे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ये तीनों Carnatic war Britisher versus French हुए थे। मतलब फ्रांसीसियों और ब्रिटिशर्स के बीच में ये तीनों कार्नेटिक वॉर हुए थे। जो पहला कार्नेटिक वॉर है इसे बैटल ऑफ सेंट थॉम के नाम से भी जाना जाता है, तो ये एक अपने आप में क्वेश्चन है। जो दूसरा कार्नेटिक वॉर है इसे बैटल ऑफ अंबुर के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन हुआ। और तीसरा क्वेश्चन ये जो कि मैंने आपसे पूछा ही था कि बैटल ऑफ वांडीवाश बोला जाता है कार्नेटिक वॉर थर्ड को। ये जो तीनों कार्नेटिक वॉर हुए थे इनका मेन रिजल्ट ये रहा था कि फ्रांसीसियों की हार हुई थी और फ्रांसीसियों के हाथ से इनकी कई सारी कॉलोनीज चली गई थी और ब्रिटिशर्स की पूरे तरीके से इसमें जीत हुई थी। और बैटल ऑफ पानीपत थर्ड जो है ये हुआ था 1761 में, 1761 में। ये मराठाओं और अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुआ था। इस युद्ध में अहमद शाह अब्दाली जीता था। अब शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs. हाल ही में भारत की पहली ऐसी कौन सी कंपनी बन गई है जिसके पास एनर्जी कैपेसिटी 10,000 मेगावाट की है, मतलब ये 10,000 मेगावाट बिजली का उत्पादन कर सकते हैं। तो ये है अडानी ग्रुप। और अडानी ग्रुप इस टाइम पर इकलौती ऐसी रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी है पूरे भारत भर में। अडानी ग्रुप के द्वारा गुजरात में खवादा में एक सोलर पार्क की स्थापना 2000 मेगावाट के साथ करी गई थी, लेकिन आज की डेट में इसकी जो कैपेसिटी है ये 10,000 मेगावाट हो गई है। करंटली ये 10,934 मेगावाट को होल्ड कर रहे हैं। इवन इतना ही नहीं, अडानी ग्रुप ये टारगेट लेकर चल रहा है कि साल 2030 तक ये 45 गीगावाट बिजली का उत्पादन करेंगे, जो कि अपने आप में बहुत ज्यादा है। इवन ये बिजली को एक्सपोर्ट भी करेंगे आने वाले समय में बहुत तेजी के साथ। और ध्यान रखिएगा, हाल ही में अगले 3 महीने के लिए रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, मतलब इलेक्ट्रिसिटी के लिए कौन से देश के साथ हमने एग्रीमेंट को बढ़ा दिया है, तो ये मैंने आपको कल बताया था, नेपाल के साथ हमने 3 महीने के लिए एग्रीमेंट बढ़ा दिया है। मतलब भारत की तरफ से नेपाल को अगले 3 महीने तक बिजली और प्रोवाइड करी जाएगी। अडानी ग्रुप का ये जो गुजरात स्थित पावर प्लांट है, ये आपको पता है कितने स्क्वायर किलोमीटर पे है?
स्क्वायर किलोमीटर में। अगर ऑन एन एवरेज बोला जाए तो इसका साइज मुंबई सिटी के बराबर है। मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो जितना बड़ा मुंबई शहर है उतना बड़ा अडानी ग्रुप का ये पावर प्लांट है अकेला। और पेरिस इसके अंदर कई सारे आ सकते हैं। अडानी ग्रुप की स्थापना साल 2015 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है गुजरात और इसके सीईओ हैं इस टाइम पे विनीत एस जैन। क्या नाम है? विनीत एस जैन। ये भारतीय वेट लिफ्टर कौन है जो कि हाल ही में पेरिस ओलंपिक्स 2024 के लिए क्वालिफाई कर गई हैं और अभी तक की इकलौती भारतीय वेट लिफ्टर हैं जो कि पेरिस ओलंपिक्स 2024 के लिए क्वालिफाई करी हैं। तो ये है मीराबाई चानू। मीराबाई चानू इससे पहले टोक्यो ओलंपिक्स में सिल्वर मेडल भी ला चुकी हैं भारत के लिए। तो अभी हाल ही में आईडब्ल्यूएफ वर्ल्ड कप आयोजित किया गया था जिसमें 49 केजी वेट कैटेगरी में इन्होंने थर्ड पोजीशन हैंडल करी और उसी के आधार पर पेरिस ओलंपिक्स के लिए इनको हरी झंडी दे दी गई है। एसोचैम, जिसको बोलते हैं associated chambers of commerce and industry India, ये एक ऐसा संस्थान है जो कि पूरे भारत भर में जो ट्रेड एंड कॉमर्स कंपनीज हैं उनके लिए एडवाइजरी जारी करने का काम करते हैं, मतलब उनको एडवाइस देने का काम करते हैं एक तरीके से। और भारत की इस तरीके की ट्रेड एंड कॉमर्स के लिए सबसे पुराने संस्थानों में से एक है एसोचैम। तो इसके नए प्रेसिडेंट के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो यह है संजय नायर। अब से नए प्रेसिडेंट इसके यही होंगे। एसोचैम के द्वारा हर साल अपने एक तिहाई सदस्यों को चुना जाता है अलग अलग पोस्टों के लिए, और इन्होंने जिनकी जगह ली है ये है अजय सिंह। अजय सिंह इस टाइम पर स्पाइस जेट के चेयरपर्सन और एमडी भी हैं। तो अजय सिंह ने पदभार छोड़ा है और संजय नायर अब से एसोचैम के नए प्रेसिडेंट होंगे। एसोचैम की स्थापना 1920 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? यह है दीपक सूद। क्या नाम है इनका? दीपक सूद। जो आपको पिक्चर में व्यक्ति दिखाई दे रहे हैं इनका नाम है वेनेजुएलन जुआन विंसे पेरेज मोरा। ये इन्हीं का नाम है, एक ही व्यक्ति का नाम है और इनका गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम भी शामिल था। तो ये सबसे उम्र दराज व्यक्ति थे पूरे दुनिया के। हाल ही में इनका निधन हो गया। ये कितने वर्ष के थे? तो 114 वर्ष के थे। हाल ही में इनका निधन हो गया। नाम क्या है? वेनेजुएलन जुआन। ये कौन से देश से बिलोंग करते थे? तो ये क्यूबा से बिलोंग करते थे और इनका जन्म 1909 में हुआ था। क्यूबा का एक टाउन है जिसका नाम है एल कोबरे। क्या नाम है? एल कोबरे। और आपको जानकर अचंभा होगा, इनकी जो फैमिली ट्री है वो बहुत बड़ा है। इनके खुद के बच्चे 11 थे, ठीक है, और इवन अभी भी हैं। और 11 बच्चों से जो इनको पोते हैं तो 41 पोते हैं इनके, और ग्रेट ग्रेट ग्रैंड चिल्ड्रन इनके 30 हैं। तो मतलब 11 तो इनके बच्चे हो गए, 41 इनके ग्रैंड चिल्ड्रन हो गए और 30 इनके ग्रेट ग्रैंड चिल्ड्रन हो गए। इतनी बड़ी इनकी फैमिली है। हाल ही में फिस्मी, जिसको बोलते हैं federation of Indian micro small and medium enterprises, इसके नए प्रेसिडेंट का पदभार किसने संभाला है? तो इसके नए प्रेसिडेंट अपॉइंट किए गए हैं संदीप जैन, और संदीप जैन एलिमिनाई हैं आईआईटी कानपुर के। अब से ये फिस्मी को संभालेंगे। Federation of Indian micro small and medium enterprises एक ऐसा संस्थान है जो कि पूरे भारत भर में micro small and medium enterprises, मतलब छोटे और लघु उद्योग करने वाले लोगों के लिए एडवाइजरी जारी करने का काम करते हैं। और इन्होंने जिनकी जगह ली है इनका नाम है प्रशांत पटेल। प्रशांत पटेल को सक्सीड किया है इन्होंने। ये कौन से देश के साइंटिस्ट हैं जिन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट कर दिया है आर्टिफिशियल सन बनाकर, मतलब एक कृत्रिम सूर्य इन्होंने बनाया है, ठीक है, जो कि इंसानों के द्वारा बनाया गया है। और इसमें जो टेम्परेचर है, ये टेम्परेचर 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस तक मेंटेन किया गया। तो ये है साउथ कोरिया के साइंटिस्ट जिन्होंने आर्टिफिशियल सन बनाया और 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस इतना तापमान होता है जो कि आम आदमी की कल्पना से परे है। आपको ये जानकर अचंभा होगा कि जो सूर्य है ना, जो रियल सन है हमारा, उसका जो कोरोना है, उसका जो बाहरी आवरण है, वहां पर 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस का तापमान है। मतलब ये जो इन्होंने बनाया है ये रियल सूर्य के कोरोना से 7 गुना ज्यादा तापमान होल्ड करता है। और इसके परीक्षण दिसंबर से लेकर फरवरी तक आयोजित किए गए और इन परीक्षणों के दौरान मैक्सिमम 48 सेकंड तक इन्होंने 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को मेंटेन करके रखा है। आने वाले समय में कोरियन साइंटिस्ट टारगेट लेकर चल रहे हैं कि 2026 तक ये इसको बढ़ाते हुए 300 सेकंड तक होल्ड करने के लिए प्रयासरत रहेंगे और जितना ज़्यादा इसे सस्टेन कर पाएंगे उतना ज़्यादा बिजली का उत्पादन भी कर पाएंगे। और साउथ कोरिया की कैपिटल क्या है? इसको बोलते हैं सियोल। ब्रिटेन की कैपिटल है लंदन, यूएस की कैपिटल है वॉशिंगटन एंड चाइना की कैपिटल है बीजिंग। क्या ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी कंट्री ने आर्टिफिशियल सन बनाया है? ऐसा नहीं है। पहली बार चाइना ने बनाया था आर्टिफिशियल सन, लेकिन उसका potential South Korean artificial sun से काफी कम है। इन्होंने इसका एक नाम भी रखा है, इसका नाम रखा है के स्टार। क्या नाम रखा है? के स्टार। अब इसका फुल फॉर्म क्या है? इसको बोलते हैं Korea super conducting tokamak advance research. वित्तीय वर्ष 2023 से 24 में रक्षा निर्यात कुल कितने मूल्य का था? मतलब कहने का यह है कि 2023 से 24 के सत्र में भारत सरकार के द्वारा डिफेंस इक्विपमेंट कितने के दूसरे देशों को बेचे गए हैं जिनका एक्सपोर्ट किया गया है। तो ये टोटल अमाउंट है इक्कीस हजार तिरासी करोड़। मतलब आप ये बोल सकते हो मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के अंतर्गत 2023 से 24 के सत्र में भारत में जो डिफेंस इक्विपमेंट बनाए गए हैं वो दूसरे देशों को इक्कीस हजार तिरासी करोड़ के बेचे गए हैं, जो कि 2022 से 23 के सत्र के कंपैरिजन में करीब करीब 33 गुना ज्यादा है, 33% ज्यादा है। ओके, माफी चाहता हूं, 33%।
और इससे पहले अगर कंपैरेटिवली बात करें तो जो टारगेट लेकर चल रहे थे वो टू ट्रिलियन का टारगेट लेकर भारत सरकार चल रही थी कि हम डिफेंस एक्सपोर्ट को टू ट्रिलियन रुपीस तक ले जाएं। लेकिन अब रक्षा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा दो हज़ार उनतीस तक के लिए एक टारगेट सेट किया गया है कि इसको बढ़ाकर थ्री ट्रिलियन रुपीस तक ले जाना है। कौन है जिन्होंने हाल ही में department of electronics and mechanical engineers के डायरेक्टर जनरल के रूप में पदभार संभाला है? तो तैंतीसवें डायरेक्टर जनरल इसके बनाए गए हैं लेफ्टिनेंट जनरल जे एस सिदाना। क्या नाम है? जे एस सिडाना। और इससे पहले ये दो साल के लिए जो ई एम ई मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मैकेनिकल इंजीनियर्स का मिलिट्री कॉलेज है उसमें ये कार्यरत थे। इससे पहले भी ये बहुत सारे मिलिट्री के मैकेनिकल एंड इंजीनियर्स, इलेक्ट्रॉनिक्स के कई सारे विभागों में भी पोस्टेड रह चुके हैं। ये कौन सी मिनिस्ट्री है जिसके द्वारा एक नया एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है जिसका नाम है माई सी जी एच एस? तो यहाँ पर सी जी एच एस का मतलब क्या है पहले तो आप ये समझ लो। सी जी एच एस को बोलते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम, ठीक है। और इसका मतलब यह है कि भारत सरकार के द्वारा जितनी भी हेल्थ से जुड़ी हुई योजनाएं चलाई जा रही हैं उसका फायदा लोगों को मिले, तो इसको हेल्थ मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। और इसको लॉन्च करने वाली हैं हेल्थ मंत्रालय की जो सेक्रेटरी हैं इस टाइम पे, इनका नाम है अपूर्वा चंद्रा, इनके द्वारा लॉन्च किया गया है। अब ये एप्लीकेशन करेगा क्या समझ लीजिए। जैसे कि जो लोग सी जी एच एस के अंतर्गत रजिस्टर्ड हैं, ठीक है, वो लोग डॉक्टर से अपॉइंटमेंट इसी एप्लीकेशन के थ्रू ले सकते हैं। मतलब सरकारी अस्पताल जाने की उन्हें जरूरत नहीं है, अपना अपॉइंटमेंट वो यहीं से ले लें और उसके बाद एक ही बार में जाएं, डॉक्टर को दिखाएं, उसके बाद जो रिपोर्ट वगैरह उनकी आनी होगी वो सब वो एप्लीकेशन में ही देख पाएंगे घर बैठे। और इसको बनाया गया है एन आई सी के द्वारा, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। एन आई सी ध्यान रहे भारत सरकार का सॉफ्टवेयर विंग है। आप लोग एसएससी का एग्जाम देते हो ना, तो आपकी वेबसाइट को मेंटेन जो एसएससी की करता है वो भी एनआईसी है। रेलवे की वेबसाइट को भी एनआईसी मेंटेन करता है और राज्य के जो पीसीएस एग्जाम्स होते हैं उनकी वेबसाइट्स को भी एनआईसी ही मेंटेन करता है। फोर्ब्स के द्वारा 2024 की बिलेनियर्स लिस्ट जारी करी गई है जिसमें भारत के नंबर वन अरबपति कौन रहे, तो ये है इस बार मुकेश अंबानी। मुकेश अंबानी की वेल्थ सबसे ज्यादा है भारत के बिलेनियर्स की सूची में। इनकी जो वेल्थ है इस टाइम पे ये कितनी है, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, इस टाइम पर इनकी वेल्थ है 2024 में 116 बिलियन डॉलर। और सेकंड नंबर पे गौतम अडानी रहे हैं। थर्ड नंबर पे भारत में कौन रहे, तो ये है शिव नाडर। क्या नाम है? शिव नाडर, ये एचसीएल के मालिक हैं। चौथे नंबर पे जो रहे हैं ये है सावित्री जिंदल, जिंदल ग्रुप की हैं। और पांचवें नंबर पे जो रहे हैं ये हैं दिलीप सांघवी और इनकी कंपनी है सन फार्मास्यूटिकल।
एक मेडिसिन कंपनी है। ये तो बात हो गई भारत के सबसे पाँच अमीरों की। अब फोर्ब्स के द्वारा जो ओवरसीज लिस्ट जारी करी गई है उसमें दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति इस टाइम पर हैं बर्नार्ड एर्नोल्ट। क्या नाम है? बर्नार्ड एर्नोल्ट। इनकी कंपनी है सेफोरा। और दूसरे नंबर पे जो है यह है एलोन मस्क, इनको कौन नहीं जानता है, टेस्ला कंपनी के मालिक हैं। तीसरे नंबर पे हैं जेफ बेजोस, अमेजॉन के मालिक। चौथे नंबर पे हैं मार्क जुकरबर्ग, फेसबुक के मालिक, जिसे अब मेटा के नाम से जाना जाता है। और पाँचवें नंबर पे हैं लैरी एलिसन, ओरेकल के मालिक। इन्होंने छलांग लगाई है लैरी एलिसन ने। आप में से वो सभी स्टूडेंट जो कि Static GK में किसी भी तरीके की समस्या फेस कर रहे हैं, आप मेरी इस किताब को आज ही अपने घर मंगा सकते हैं अमेजॉन से ऑर्डर करके। इस किताब को हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में अवेल कराया गया है, तो आप इसे जैसे चाहें उस भाषा में मंगा सकते हैं। इस किताब के अंदर मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा है, इक्यासी टॉपिक Static GK के टेबुलर फॉर्मेट में कवर किए हैं। साथ में अठारह सौ से ज्यादा टीसीएस पैटर्न पर आधारित Static GK के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिए हुए हैं। मतलब यह किताब आपके लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है। एग्जाम आप कोई भी देने जा रहे हो, इससे बचकर कुछ भी नहीं जाने वाला है। और यह जो बुक है इसका डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहीं से इसे ऑर्डर कर सकते हैं। हाल ही में जापान के द्वारा भारतीयों के लिए टूरिस्ट ई वीजा में बदलाव किए गए हैं और इस बदलाव के दौरान अब भारतीयों को जापान में एज ए टूरिस्ट कितने दिन के लिए रुकने की वैलिडिटी दी गई है। तो ये जो नया ई वीजा पॉलिसी लॉन्च करी गई है इसमें दो बदलाव हैं। पहली चीज तो ये है कि अभी तक अगर आप जापान घूमने जाते थे तो वहां पर आपको वीजा की जो हार्ड कॉपी है वो कैरी करनी पड़ती थी, तो अब ऐसा नहीं होगा। अब आप वीजा की इलेक्ट्रॉनिक कॉपी मतलब आप अपने मोबाइल फोन पे ही लेके कैरी कर सकते हो। दूसरा एक ये बदलाव किया गया है कि अब आप नब्बे दिनों तक एक बार में रह सकते हो जापान में। ध्यान रखिए एक बार में ही ये है, ऐसा नहीं है कि आप साल में तीन बार गए तीस तीस दिन के लिए, ऐसा नहीं है। एक बार में आप नब्बे दिन मैक्सिमम रुक सकते हो। और जापान की कैपिटल है टोक्यो। और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? इनका नाम है फुमियो किशिदा। क्या नाम है? फुमियो किशिदा। अंतरराष्ट्रीय खनन जागरूकता दिवस कौन से दिन मनाया जाता है हर वर्ष? यह दिवस चार अप्रैल को मनाया जाता है और इस दिवस को पहली बार यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा दो हज़ार पाँच में डिक्लेयर किया गया था और दो हज़ार छह में इसे पहली बार मनाया गया था। इस दिवस को मनाने के पीछे का मेन उद्देश्य यह है कि हर साल पूरे दुनिया भर में माइनिंग में काम करने वाले जो लेबर्स होते हैं, बहुत सारे लेबर्स की मौत हो जाती है, तो उसके लिए सरकारों के द्वारा बहुत सारे प्रिकॉशंस कंडक्ट करने चाहिए, ड्रिल्स कंडक्ट करनी चाहिए, उन्हें बताया जाना चाहिए, उन्हें अवेयर करना जाना, जाना चाहिए कि हाँ माइनिंग में कितना खतरा रहता है और किन चीज़ों से वो खुद को बचा कर रखें। दो हज़ार चौबीस की इस बार की थीम रही प्रोटेक्टिंग लाइफ्स बिल्डिंग पीस।
अब मेरा आज का सवाल आपसे, आप में से कितने लोग बता सकते हैं राखा दुमनी फेस्टिवल जो है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? हिमाचल, बिहार, आसाम या कर्नाटक? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। Static GK का क्वेश्चन है। 2024 का कोई भी एग्जाम हो, चाहे आप एसएससी का एग्जाम देने जा रहे हो, चाहे रेलवे हो गया या फिर स्टेट का कोई एग्जाम, हर एक एग्जाम के लिए एग्जाम इंजन एप्लीकेशन से आप मेरा जीएस जीके का फाउंडेशन बैच अवेल कर सकते हैं। इस बैच में मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा है। History, polity, geography, science, economics, computer सब कुछ मैंने कवर किया हुआ है। साथ में वन लाइनर का क्रैश कोर्स है और पिछले पांच सालों के पीवाईक्यूज भी मैंने कवर किए हुए हैं और इसमें डेमो क्लास भी अवेलेबल है। इस बैच का डायरेक्ट लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। एसएससी सीपीओ और एमटीएस या सीएचएसएल आप देने जा रहे हैं तो उनके लिए भी मैंने स्पेशल बैच लॉन्च किया है जिसमें जीएस जीके कंप्लीट कवर है और कंप्लीट रीजनिंग भी कवर है, तो आप इसे भी अवेल कर सकते हैं। थर्टी परसेंट इसमें ऑफ चल रहा है। और आज शाम को नौ बजे मिलना मत भूलिएगा, नाइन पी एम आज जो क्लास होगी वो रिवर्स से जुड़ी हुई होगी। इंडियन रिवर्स से बनने वाले जितने भी क्वेश्चन है वो सब मैं आपको यूट्यूब पे कवर कराऊंगा। तो यूट्यूब पे क्लास लगी हुई है, आप उसमें रिमाइंडर जरूर सेट कर लीजिए आज रात में नौ बजे का। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय।